हेलो एवरीवन, मैं दीपा आपका स्वागत करती हूँ अपने चैनल Baag Bagicha Passion And Creation में, जहाँ हम बात करते हैं पेड़ पौधों की और किसी क्रिएटिविटी की। आज हम बात करने वाले हैं garden की एक बहुत बड़ी समस्या mealybug के बारे में, जो अगर एक बार में garden में आ जाए तो सारे पौधों को तहस नहस कर देता है, सारी एनर्जी सक कर लेता है, सारी बर्ड्स गिर जाती हैं। तो ये एक बहुत ही सीरियस समस्या है गार्डनिंग के लिए। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर आऊँ तो आप उसे मिस ना करें। सबसे पहले बात करते हैं कि mealybug होता क्या है। तो mealybug आप देख सकते हैं, वाइट कलर का एक छोटा सा चिपचिपा छोटा सा कीड़ा होता है वाइट कलर का, और जो आपको अपने हिबिस्कस के plant पर मौसम के चेंज होने पर नज़र आता है। पहले ये बहुत ही कम टाइम में आता था और धीरे-धीरे जल्दी ही चला जाता था। आप सिंपल पानी का spray करते थे तभी भी ये बहुत ही आराम से आपके plant से निकल जाता था। लेकिन इस साल मैंने जो खुद से नोटिस किया है कि इस बार इसका बहुत ज़्यादा अटैक हुआ है। नर्सरी वाले भैया ने इसे बात करने पर उन्होंने मुझे बताया कि इसके लिए एक बहुत ही हार्ड सॉल्यूशन आया है, बहुत ही हार्ड केमिकल की एक दवाई आई है जिसे आप यूज़ कर सकते हैं। आ, लेकिन हर कोई केमिकल यूज़ नहीं करना चाहता क्योंकि इससे plant पर भी इफेक्ट पड़ता है। बट इस बार जो ये समस्या आई है ये बहुत ही बड़े लेवल पर आई है, एकदम ही बहुत ज़्यादा plant इसकी चपेट में आ गए हैं। और बात करें तो दो तीन महीने हो गए हैं और अब तक इनको जाने का कोई भी नाम नहीं है। पहले ये कीड़ा खुद ही विजिबल होता था और धीरे-धीरे खुद ही चला जाता था, लेकिन इस बार इतनी ज़्यादा मेहनत करने के बाद भी ये बार-बार वापस आ जाता है, हर दिन वापस आ जाता है। तो आज हम इसी बारे में बात करेंगे, कुछ मेथड्स बताऊंगी जिससे आप इसको अपने garden से निकाल सकते हैं। बट ये पूरी तरह से कभी भी नहीं जाते हैं, आ, हमेशा आपको इसके लिए काम करते रहना पड़ेगा। तो आज की वीडियो इसी चीज़ पर है, तो आखिर तक बने रहिएगा और इस वीडियो के लिए इस वीडियो को अपना ढेर सारा प्यार दीजिएगा और इसकी इन्फॉर्मेशन लीजिएगा। जो बहुत ज़्यादा हार्डी प्लांट्स होते हैं वो इससे बच जाते हैं, लेकिन जो सॉफ्ट स्टेम वाले या जो जूसी लीव्स वाले plant होते हैं वो इसकी चपेट में आ जाते हैं। सबसे ज़्यादा जो इफेक्टिव जो plant होता है इससे वो होता है हिबिस्कस का plant, बहुत बहुत ज़्यादा डैमेज करता है, सारी बर्ड्स गिर जाती हैं। और आप इसको चंपा के प्लांट्स पर भी देख सकते हैं, जेड plant पर भी ये काफ़ी मात्रा में दिख जाता है अगर इफेक्ट होता है। बैंगन के पौधे पर भी ये दिख जाता है और एक बार बैंगन के पौधे पर आएगा तो फिर ये इसकी सारी कलियां गिर जाएंगी। तो सबसे पहले हम बात करें, जो मेथड हम बात करने वाले हैं वो है कि आप वॉशिंग पाउडर ले लीजिए या फिर शैम्पू ले लीजिए, उसको पानी में घोल लीजिए और उसके बाद अच्छे से उसको मिक्स करके उस सॉल्यूशन का spray करिए। क्योंकि जो mealybug की स्किन होती है ना वो बहुत ही चिपचिपी होती है, अगर प्लेन वाटर से आप करेंगे तो हट जाते हैं बट मरते नहीं हैं। तो अगर आप ये वाला सॉल्यूशन यूज़ करेंगे तो ये मर भी जाएंगे, इनकी स्किन भी अलग हो जाएगी तो ये मर जाएंगे।
बात करूँ इनकी तो ये फैलता कैसे है, तो ये कहीं से भी आ जाता है, पार्क में से या जंगलों में से। तो ये जब तितलियाँ या मधुमक्खियाँ आती हैं तो उनसे चिपक के आ जाता है। उसके बाद आपके garden में फैलाने का काम यहाँ पर चींटियाँ करती हैं। चींटियाँ बेसिकली इनके फ्रेंड होती हैं, क्योंकि जो इनका चिपचिपा पदार्थ होता है, मीठा होता है, वो चींटियाँ खाती हैं और चींटियाँ इनको अपने साथ पूरे प्लांट्स पर ले जाती हैं, सब जगह ये फैला देती हैं इसको। तो ये जो सॉल्यूशन मैं आपको बता रही हूँ ये बहुत इफेक्टिव है। आप अच्छी स्प्रे बोतल लीजिए ताकि अच्छा स्प्रे हो और सारे कीड़े जो हैं वो आपके plant को छोड़ दें। बिना स्प्रे बोतल के ये काम नहीं होगा, इसके लिए आपको एक स्प्रे बोतल तो चाहिए ही। अगर आपके garden में कीड़ों का बहुत ज़्यादा अटैक है तो ये एक केमिकल spray आप कर सकते हैं। आप स्क्रीन पर देखकर यहाँ से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और ये मेडिसिन आपको इजीली आपकी नर्सरी पर अवेलेबल होगी। कई तरह की और भी मेडिसिन आती हैं, वो भी आप नर्सरी वाले भैया से बात करके ले सकते हैं। उसमें आपको मात्रा का ध्यान रखना होगा, मात्रा कम ज़्यादा होते ही आपका plant जल सकता है, तो बहुत ही ध्यान से मात्रा का इस्तेमाल करें। दो लीटर में मैं यहाँ डाल रही हूँ हाफ स्पून। उसके बाद मैं पानी से अच्छे से फिल कर लूँगी, इसको मिक्स कर लूँगी और ये मैं spray कर दूँगी। हालाँकि केमिकल spray आपके plant को भी डैमेज करते हैं, तो बहुत ही सावधानी पूर्वक अगर ज़रूरत हो तभी इसका इस्तेमाल करें। garden में बहुत ज़्यादा mealybug का अटैक हो तभी इसका इस्तेमाल करें, नहीं तो आप और भी मेथड्स अपना सकते हैं, वो भी इतने ही कारगर होते हैं जितने कि ये केमिकल spray, क्योंकि ये मरते नहीं हैं, आपको दिखाई देंगे लेकिन लगेगा आपको कि हाँ ये नीचे गिर गए हैं, मर गए हैं, लेकिन मरते नहीं हैं। आप इनको नीचे गिराएंगे, पानी से नीचे गिर जाएंगे, उसके बाद चींटियाँ फिर से इनको ले जाके प्लांट्स पर सेट कर देंगी। तो mealybug की समस्या तो एक बहुत बड़ी समस्या बनती जा रही है, तो हम इसको पूरी तरह से अपने garden से नहीं निकाल सकते क्योंकि इनका एक सीज़न होता है और इस बार मैंने देखा है कि इनका सीज़न बहुत ही लंबा हो गया है। अभी भी मैं इसको फेस कर रही हूँ, काफ़ी ज़्यादा कम हो गया है, लेकिन मैं बिल्कुल भी ये नहीं कहूँगी कि बिल्कुल ही ख़त्म हो गया है, क्योंकि ये रहता है तो ये ना तो देखने में खूबसूरत लगते हैं आपके प्लांट्स, और दूसरा उसकी जो बर्ड्स होती है वो खिल भी नहीं पाती, ये उसको पूरा सक कर लेते हैं और वो पीली होकर झड़ जाती है। तो अब यहाँ देखिएगा ये नाग चंपा का जो plant है इसकी लीव्स के अंदर कितनी भरे हुए हैं, ये पूरा देखने में मुझे बहुत ही बुरा लगता है। तो मैं इसको रोज़ क्लीन करती हूँ, डेली डेली इसकी क्लीनिंग होती है, लेकिन फिर भी इसका जो अटैक है वो बहुत ही ज़्यादा है, बहुत ही ज़्यादा है, क्योंकि मेरे जो सामने पार्क है घर के पास, वहाँ पर भी mealybug का काफ़ी बड़ा एक बहुत बड़ा कहेंगे कि बहुत ज़्यादा संख्या में वहाँ पर mealybug हैं और आपको पता है कि फिर हवा चलने से ये तो उड़ के आ सकते हैं।
तो इसका तो सॉल्यूशन यही है कि आप spray करके इनको अपने plant से हटाते रहिए। हाँ, अगर ये आप किसी भी अपने फ्रूटिंग plant पर कर रहे हैं और फ्रूटिंग plant पर mealybug लग गया है तो प्लीज़ उसका फ्रूट इस्तेमाल नहीं करना है, आपको तोड़ के फेंक देना है, उसकी बर्ड्स भी हटा देनी है, क्योंकि बर्ड्स पे ही उसकी वो mealybug चिपका रहता है, तो वो आपके लिए, आपके सेहत के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। तो अगर आपको लगता है कि वो दिखने में हेल्दी है तो भी आपको उसका इस्तेमाल नहीं करना है। तो दो मेथड मैंने आपको बता दिया है। तीसरा है neem oil का spray, बहुत इफ़ेक्टिव है, खास करके अगर आप यूज़ करना चाहते हैं कोई भी ऑर्गेनिक spray तो आप ये spray ज़रूर यूज़ करिए। ये आपके फ्रूट्स पे बहुत ही अच्छा काम करता है। आप अपने फ्रूट पर कोई भी केमिकल spray ना करें, ये बहुत अच्छा रहेगा। इसके लिए आपको लेना है दो टेबल स्पून neem oil और साथ में मिक्स करना पड़ेगा आपको कुछ भी ऐसा जो उसको अच्छे से डिज़ोल्व कर दे पानी में, क्योंकि ऑयल तो पानी में डिज़ोल्व नहीं होता है। तो इसके लिए आप शैम्पू ले सकते हैं, आप डिशवॉशर ले सकते हैं और आप ले सकते हैं सर्फ भी। तीनों में से कोई भी चीज़ डालें, अच्छे से मिक्स करें। इसकी फुल वीडियो के लिए आप मेरे चैनल पर जाकर neem oil spray की वीडियो भी देख सकते हैं, आपके लिए ज़रूर बेनिफिशियल होगी। तो यहाँ पर आप अच्छे से इसको मिक्स कर लीजिए। फ्रूटिंग के लिए बहुत अच्छा है, जो प्ला जो plant आपके फ्रूट्स वाले हैं ना, तो वहाँ तो आप इसी का इस्तेमाल करें, किसी भी केमिकल का बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें। बहुत ही अच्छे रिजल्ट रहेंगे। neem oil spray बहुत ही अच्छा है, चाहे तो आप नीम की पत्तियों को पीस कर भी, उबाल कर भी बना सकते हैं, वो भी काफ़ी इफ़ेक्टिव होता है।
bio enzymes का स्प्रे भी आपके garden में बहुत अच्छा इफेक्ट छोड़ सकता है। तो यहाँ पर मैं बन, अपने बैंगन के पौधे के लिए इस्तेमाल कर रही हूँ ऑनियन bio enzyme का स्प्रे। इसके वीडियो, फुल वीडियो भी आप मेरे चैनल पर जाके सर्च कर सकते हैं, जहाँ मैंने अनियन का और गेंदे के फूलों का और ऑरेंज का बायो एंजाइम बनाना बताया था। बहुत ही अच्छे रिजल्ट रहते हैं इसके भी। तो कोई केमिकल स्प्रे ना करके आप यहाँ पर ज़रूर से इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो उसे एक थम्स अप देना बिल्कुल भी ना भूलें। और इस तरह से आप बहुत ही अच्छे रिजल्ट ले सकते हैं। और आप यहाँ पर पानी में देख सकते हैं कि कितने सारे mealybug पड़े हैं। तो आप ये ध्यान रखिएगा कि इनको ऐसे ही नहीं छोड़ना है। पानी चलाने के बाद आप इनको यहाँ से इसको ड्रेन आउट कर दीजिए, यहाँ से हटा दीजिए ताकि चींटियाँ इन्हें वापस से इनको ना ला सकें। और इसी तरह से अच्छी वीडियोस देखने के लिए मेरे साथ चैनल पर बने रहिएगा। अच्छी लगती हैं वीडियोस तो फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर भी कर सकते हैं। और इसी तरह से अच्छी वीडियोस के लिए मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।